Hello friends, welcome to my channel Passion for Greens. आज का ये वीडियो नर्सरी विज़िट पर है। मैं नर्सरी से एक बार में ढेरों प्लांट्स नहीं खरीदती थोड़े थोड़े प्लांट्स ही लेकर आती हूँ। इसके दो रीज़न हैं। पहला तो ये कि पहले इन प्लांट्स को मैं अच्छे से मेंटेन कर सकूँ और जब ये स्टेबल हो जाएँ तो दोबारा नर्सरी में जा सकूँ और दूसरा, इससे हमारा बजट भी सही रहता है। तो अब जैसे कि सर्दियों की शुरुआत हो गई है तो हम आए हैं नर्सरी में सर्दियों के खूबसूरत फूलों वाले पौधों को लेने और हम पहुँच गए हैं अंजू नर्सरी, जो कि सिरसपुर रोड पर है। यह एक बहुत ही सुंदर नर्सरी है, जिसमें सभी तरह के सर्दियों वाले फूलों के पौधे हमें देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहले जो पौधे हमें आगे देखने को मिले हुए हैं, गुलदाउदी या क्रिसेंथेमम, देखिए कैसे पूरे कलियों से भरे हुए हैं और साथ में है गेंदे की एक बहुत बड़ी क्यारी, जिसमें गेंदे की सभी वैरायटी देखने को मिल रही हैं। जाफरी और हाइब्रिड दोनों ही हैं। और दूसरी तरफ़ है ये साल्विया। साल्विया लगभग सारे साल आपके साथ बना रहने वाला पौधा है। और ये है डायंथस की एक बहुत ही बड़ी क्यारी, जिसमें सभी तरह के रंग हैं। देखिए गुलाबी, magenta, white, red with white और सभी पौधे बहुत ही हेल्दी हैं। डायंथस के फूल छोटे छोटे होते हैं, लेकिन एकदम गुच्छों में भर भर के आते हैं। वैसे डायंथस का जो फ्लावरिंग सीज़न है वह नवंबर से मार्च अप्रैल तक है, लेकिन अगर आप इसकी प्रॉपर केयर करेंगे तो पूरे साल यह आपको फूल देता रहेगा। इसे बहुत ज़्यादा गर्मी और बारिश की बहुत ज़्यादा पानी से बचाइए। और ये है कोलियस का पौधा। कोलियस एक खूबसूरत पत्तियों वाला पौधा है। इसमें फूल आते हैं, लेकिन यह अपनी पत्तियों के लिए ज़्यादा फेमस है और इसकी कंपैरिजन जो होता है वो क्रोटन के प्लांट से होता है। इस तरह क्रोटन के प्लांट्स की लीफ बहुत ही कलरफुल होती हैं, कोलियस की लीव्स तो उससे भी ज़्यादा कलरफुल और वेरिएशन वाली हमें मिल जाती हैं। कोलियस की स्टेम बहुत ही डेलिकेट होती है, इसलिए इसे बहुत ध्यान से ही ग्रो करना चाहिए। और यह है पिटूनिया। हर गार्डनर को अपने बाग में ये पौधे तो सर्दियों में चाहिए ही चाहिए। इसकी एक ही रीज़न है, इसके खूबसूरत ब्राइट कलर्स वाले फूल। पिटूनिया को आप सीड से भी ग्रो कर सकते हैं और इसे आप छोटे से छोटे गमले में भी लगा सकते हैं, हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं और चाहे तो आप इसे किसी शैलो पॉट में भी लगा सकते हैं। यह विंका है, इसकी हाइब्रिड वैरायटी है और सर्दियों में इसके फूल बहुत ही अच्छे खिलते हैं। लेकिन दिसंबर एंड और जनवरी की जो बहुत ज़्यादा ठंड होती है, जिसमें कि ओस भी बहुत पड़ती है, उस ओस से इस पौधे को बचाना पड़ता है, नहीं तो इसमें रॉटिंग हो जाती है और यह पौधा ख़त्म हो जाता है। इस नर्सरी में हमें इसके अलावा बहुत से पेरिनियल प्लांट भी दिखे, जो कि अब धीरे-धीरे डोरमेंसी में जाने वाले हैं।
इनकी पानी और फर्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट भी अब बहुत ही कम है, इसलिए इन सबको इकट्ठा रखा गया है। इसी तरह हमें अपने गार्डन में भी जो पौधे डॉर्मेंसी में जाने वाले हैं, उन्हें एक तरफ करके रख देना है। हमें यहाँ पर बहुत बड़े बड़े अडेनियम्स भी दिखे, जिनमें कि काफ़ी में तो अब सीड पॉट भी बने हुए दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए, इस तरह से इनमें सीड पॉट बन गए हैं। आगे हमें स्नेक प्लांट के पौधों का एक ऐसे ढेर सा दिखाई दिया, जो कि धूप में सूखने के लिए रखे हुए हैं, ताकि उनकी जड़ों में जो भी मॉइस्चर है वो निकल जाए और इन स्नेक प्लांट्स को वह रिपॉट कर सकें। इसी तरह से जो भी इंडोर प्लांट्स हैं, वो भी काफ़ी मात्रा में इस नर्सरी में हमें दिखाई दिए। आप चाहें तो अभी इंडोर प्लांट्स को ख़रीदना थोड़ी देर के लिए टाल सकते हैं। जब फरवरी और मार्च का सीज़न आएगा, तब आप इन्हें अपने गार्डन के लिए ले जा सकते हैं। इसी तरह से ये देखिए सीडम का कितना सुंदर हैंगिंग बास्केट है। ये आप इस समय अपने गार्डन में लगा सकते हैं। विंटर सीज़न के बाकी फ्लावरिंग प्लांट जैसे जेरेनियम, डेलिया, कलंकोई, जीनिया, जरबेरा वगैरह भी नेक्स्ट वीक तक इस नर्सरी में आने वाले हैं। उन्हें लेने के लिए हम फिर से नर्सरी विज़िट करेंगे और ये है इस बार की शॉपिंग। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। So please like, share and subscribe to my channel. Thanks for watching.